आज अहां मुझलोग बात करने वाले शिद्धी के प्रकारों के बारे और दूसरी चीज आपके पास इनमें से कौन से वाले क्या क्या दूबब आपको गोटे होंगे कैसे पता लगा एक कौन सी वाली सिधिक आपके पास तीसरी चीज जब कोई भी गुरुतत्व आपको सिध्य प्रदान करता है सर पे हाथ रखते हैं इसे आप शक्ति पात भी कहते हो ठीक है तो वह सिद्धी जो किसी गुरू की दी है और जो आपके कलेक्ट की गई सिद्धी है दोनों में क्या डिफ्रेंस होता है इनके बारे में जानकारी लेंगे डेप्त में जाएंगे इन चीजों को साइंटिफिकली साइन्स समझेंगे इन सारे देशिए शुरू करते हैं जै माता दी आप सभी लोगों को यू आर वाचेंग मादिशक्ती पेडिटेशन के इंदर आनम सबके जोटे से प्यारेसी यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वार बैं फिर से लेके बैट गें छूटा सा स्लिप जिसमें मैंने आज की टॉपिक लिए हैं ताकि मैं टॉपिक से ना बढ़कूं और देख देखके एक करके सारे पॉइंट आपको समझाओं सबसे पहले जानकारी जो मेरे को आपको देनी है वह है टाइप सभी कितने प्रकार की और कैसे कैसे होती है और आ अगर यह सिद्धी आपके पीछे खड़ी है तो आपको चलते वक्त ऐसा महसूल होना कि कोई मेरे पीछे चल रहा है और कुछ ना कुछ मुझे जादा अनुभव हो रहे हैं तो प्रतक्ष सिद्धी के होते हैं आप प्रतक्ष सिद्धी कई बार मोसली हर इंसान के पास होती जो भी थोड़ी बहुत पूजा पार्टिया जाब करता है यह कृपा कहलो भगवान की वह आपको प्रदान करती है तो दोलों के बारे में जानकारी लेते हैं डीटेल से जानते हैं देखो अगर आप एक बिगिनर होना यानि कि आप एक बेसिक सी मेडिटेशन आप करते हैं या माला में करने सिर्वारती चारी साथ पूजा थोड़ा बद्भाव हैं मंदर जाते हो तो शुरुवात में भगवान हम चाप भी शुरू करेंगे तो सबसे पहले आप प्रतक्ष सिद्धी हमें मिलती है ऐसी सिद्धी जापके आसपास जरूर होती है आपको ज्यादा भ भगवान की लाइट वॉल्टेज मतलब कम अगर आप बहुत अच्छे साधना करते हो बहुत अच्छे साधक हो भगवान की मंत्र जाप आपने बहुत ज्यादा किये हैं आप उनके लिए मन में अटूट श्रद्धा टूट भाव है एकदम समर्पित उनके लिए पूरा और ज्यादा महसूस करबासे बॉडिय में ज्ट को का लगना और फडकन होना बॉडिका मोट में जाना बॉडिका वाइब्रेट करना व्यप्रेशिद का महसूस करना या फीर बॉडिका आगे पीछे होना यह सारी चीज़े जो आपको होती है के जिए सिधी कारण चलते वक्त यह बहुत पावर के साथ आपके साथ विराजित आपके साथ खड़ी है एक फोम के अंदर एक उर्जा के अंदर एक स्वरूप लेकि खड़ी प्रतक्स एक लगी यहां रहता है कि देखो मैंने डीटेल में आपको बताया था अंश के बारें जैसे रिमोट में चार साल इसे हर सिद्धी के अंदर आंश होते छितने जादा अंश उतने पावर्फुल चिक तो अंश 2 से शुरू उजाए वह एक सिद्धी बन जाती है 2, 3, 4, 5, 6, 7, 100, 1000, 10,000, 1,00,000 अंच के उसकते हैं उसक्ती हैं लेकिन आमिन सम्के पास 3, 4, 5, 6, 7 अंच का मतलब मैंने जिसाथ अंच का मतलब अगया था कि वो सिध्धी एक जगा पर यानि कि एक साथ कितनी जगाओं पर प्रेजेंट हो सकती है सब्सक्राइब एक सिद्धी को दो जगा जाना है जिसी कि आपने आज बोला कि है भगवान मेरे बच्चे का आज एक्जाम है तो आप उसकी लिए प्लीज साथ देना उसका उसे किसी भी तरिके की प्रॉब्लम ना हो जब आपने शिव भगवान से प्रात्ना गिया हनुमान इसे प्रात्न गित आपके बास सब्वोश सिद्धी के दो अंच तो एक अंश हनुमान जी ने आपको आपके साथ ही छोड़ दें प्रोटेक्शन के लिए एक अंच वाले हनुमान जी चले गए हमारे आपके में सब्सक्राइब के लिए कि मेरे हज़बन के आज मीटिंगे प्लीज उनका कॉंसेंट्रिशन लाक ना हो कोई भी प्रॉब्लम मुझे नौ प्लीज उनके हल्प करना ना हो जो हनुमान जी की सिद्धी है आपके पास तो रहेगी रहेगी आपको छोड़के नहीं जाने वाली क्योंकि प्रोटेक्शन के लिए हनुमान जी आपके से रहे चुरण मौन कर रहे होते हैं लाख वान की बढ़ती रहती बढ़ती रहती अंश बढ़ते रहते तो आपको बढ़ती रहते हैं लॉजिक्वाइस आपको साइन समझा रहे हुं सब्सक्राइब नाव सिद्धी दो से उपर तीन चार पाची कितनी भी हो सकते हैं सो आपके पास अंश है तो पांच के बेटें के सचले जाएंगे चाहे दस अंश के उनके सचले जाएंगे तो वह दस अंश होना एक बहुत बड़ी बात सब्सक्राइब कर दस अंश का मतलब समझ लेजिए कि किसी साधक ने कम से कम उनकी दो साल तक साधना की है अच्छे से उच्छे लोगों को भगवाल एक महिने में हजार अंश भी दे दे और देने को भगवाल एक साल में दो अंश मिला यह आपके भाव पर करता है आपके है प्र खूल आकि प्रणसवर क्या वाप ने प्रेम उन से करते हो कि उच्छे में कित्जी ट्रांसवर का है तो मैं रहत देता हूं समान को थाकि मैं समझा सब्सक्राइब आपको सिद्धी ट्रांसवर कई आपने देखा हो अगा है कि कई बार ना हम लोग गुरु दिख्षित होते हैं हम गुरु से दिख्षा लेते हैं कई बार मंत्रों के दिख्षा लेते हैं और कई बार हमें गुरु के द्वारा सर पे हाथ रख कि कुछ चीजे प्रदान की जाती है या की जा सकती है तुरानल जमाने में बहुत होता था बहुत बड़े बेड़े गुरु संत्त होते थे वो अपरी एंदरजी को सुरक्षा के लिए किसी और कारण से डेवलप करके डेटे थे इसके पीचे का साइन्स क्या है और क्या ये सही है या नहीं मैं आपको छूटा से एक एक्जाम्पल देकर समझाता हूँ साइन्स भी समझा देता हूँ अब गुरु क्योंकि गुरु है तो उन्होंने कई सालों तक तपस्या की होगी और बहुत सारी शक्ती भगवान की अरजित की होगी भगवान के असीम क्रपा उन पर नहीं होगी तो उनके पास किसी भी सिद्धी के अंश की कभी नहीं होगी तो गुरु करते क्या है सपोस् आपको किसी भी प्रकार कोई भी शिद्धी अंश कलेक्ट करके आपके सर पेहाद रख lot करके तो वह सिद्धी आपको करने डुधार एक कि चार रची पाच की तस अश्ण जितना भी हूद रच हो जै आशे की गुरू की मिल गई तो यह होता है सिद्धी ट्रांसफर लॉजिक समझ में आया आपको साइंस के पीछे उन्होंने कम्प्लीट सिद्धी नहीं अपनी सिद्धी के कुछ अर्श्प्रदान आपको करती नाव क्या यह सही है क्या गलत है एक एक्जामपल दूगा उसके वाद चाहल्बू की बुराइ topl Çaसा। ऎरग six यह सब लूग करते हैं और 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 अपने पीछे से अपने माते हैं गुरू का भणा थे मांते हैं तो वो सिद्धी भी आपके साथ अच्छा तरने के जगा उल्टा कर देए और क्योंकि वो गुरू की शक्ती गुरू के अनर्जी है तो गुरू का आदेश पहले मानेगी आपका बात है अगर गुरू कह जते हैं कि आपके घर में ऐसा ऐसा नहीं करना है या आपका साथ नहीं देती है इन-फाक्ट आपके आनेवाली इनर्जी आपके आनेवाली है वो उसन से़ेरी से सभू और और कंट्रोल करी और अपके नहीं बंदे देते तो कई बार क्या करते हैं आप अपने गुरू अगर आपकी गुरू अच्छे हैं जो कि कल्यूग में मिलना बहुत ज्यादा पॉसिबल नहीं है तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है जो आपकी गुरू आपको बहुत अच्छा महसू सब्सक्राइब लेकिन अगर आपके गुरू बाहर से त्चिए है अंतर बुरे हैं जोकि जादा कर दीट की गुरु आपके साथ प्रॉब्लम ओ औक प्रतक्स समझ में आ गया नुभव भी बता दिए प्रॉपपर तरीके से का उन्हों हों duos kim करने का प्रोसीजर्ब ऑना चाही प्रकार के जता है किस प्रकार प्रकार नहीं की अभी गुप्ट से शुरू हो रहे हैं थर राध यूण बहुत लोग जब मुझे सकानिम करा दे है तो उनके पास बहुत सारी निल्ची सिर्फ प्रितक शुरूप से होती है तो मुझे बताते हैं कि मुझे से और स्ट्रॉंग करना है तो गुपनगराद्पर में आप साधना करें जाब करें जब आप स्कानिंग कराते हैं तो कई सवाल आप पूछते हो सिद्धी ट्रांसर का इनमें से एक था तो मैंने आपसे आज बताया पाकि अगर आप भी और स्कानिंग करना चाहते हैं तो नंबर आपके स्क्रीन पर है आप डेफिनेंट्री कॉंटेक्ट के मेरे टीम से अपने स्कानिंग ऑन-लाइन वीडियो कॉल के तो दूसरी चीज आप मेडिटेशन क्लास आप जुड़ सकते हैं नई बाते सीख सकते हैं और बहुत सारी नई चीज़े सीख सकते हैं मिलेंगे हम ऐसी बहुत सारी और प्यारी वीडियो के साथ तब तक के लिए जै माता अदी आल दे बैस जैश्री राम हर हर महादे